Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS, and in today's class I will discuss recursing fraction. Yes, recursive decimal fraction discuss करेंगे हम। Recursive decimal fraction is very important from exam point of view because 2020 के अंदर भी रिकर्सिंग फ्रैक्शन में से क्वेश्चन आया था, इसके अलावा 216 के अंदर भी रिकर्सिंग फ्रैक्शन के अंदर से क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आया हुआ था। ओके, तो ध्यान से देखेंगे कि रिकर्सिव DECIMAL FRACTION है क्या। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि है क्या बेसिकली। अब देखो, अगर मेरे पास में एक फ्रैक्शन वैल्यू है, for example I will take one by three and I want to convert it into decimal fraction, then decimal fraction the value will be 0.3333, means कि रिपीटिटिव हो रहा है, ठीक है, मीन्स लास्ट तक 333 आ रहा है आपके पास में। तो उस केस के अंदर करते क्या है, इस 3 के ऊपर जो रिपीट हो रहा है उसके ऊपर हम एक बार लगा देते हैं। ओके, क्या लगा देते हैं, एक बार लगा देते हैं। और जो ये बार है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि ये 3 मेरा रिपीट हो रहा है बार बार। क्लियर? तो इस तरह के जो भी DECIMAL FRACTIONS होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, recursive decimal fractions. Okay, clear? अब यहाँ पे देखिए कि सबसे पहला जो पॉइंट है कि जो रिकर्सिव फ्रैक्शंस है वो के पास में दो तरह से आ जाते हैं। अब जैसे ये नंबर है, इस नंबर के अंदर पूरे के पूरे डिजिट डेसिमल के बाद में जितने भी डिजिट है सभी के ऊपर बार आ रही है। दैट मीन्स कि जो इस तरह के फ्रैक्शंस होते हैं कौन से, यस, जिनके ऊपर जितने भी डेसिमल पॉइंट के बाद में डिजिट्स है और सभी के ऊपर बार है, उस तरह के फ्रैक्शंस को बोलते हैं pure recurring decimal fraction, pure recurring decimal fraction. Okay, and the second one is mixed recurring decimal fraction. अब मिक्स्ड रिकरिंग DECIMAL FRACTION क्या है, the decimal fraction in which some digits are repeated and some digits are not repeated after decimal. Means कुछ रिपीटेड है, कुछ रिपीटेड नहीं है। ओके, तो वो क्या हो गया आपके पास में, mixed decimal, yes, mixed recurring fractions हो गया। ओके, क्लियर? हाँ जी, तो अब आज हमने सीखना है कि मिक्स्ड जो मिक्स्ड डेसिमल रिकरिंग फ्रैक्शन है उनको कैसे कन्वर्ट करते हैं हम सिंपल फ्रैक्शन के अंदर, और दूसरा क्या है आपके पास में प्योर, और इसके अलावा जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस आए हुए थे वो रिकरिंग फ्रैक्शंस पे, वो भी मैं डिस्कस करूंगी। ओके, तो देखिए, हाँ जी, जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को, इंपॉर्टेंट है कंसेप्ट। Yes, CSAT point of view से रिकरिंग फ्रैक्शन जो है वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो सभी ने ध्यान से समझना है इसको। अब सबसे पहला जो पॉइंट है कि हाँ जी कैसे कन्वर्ट करेंगे, कैसे कन्वर्ट करेंगे वल्गर फ्रैक्शन में। क्वेश्चन के अंदर एक वर्ड आ जाता है वल्गर फ्रैक्शन, दैट मीन्स कि हम सिंपल फ्रैक्शन के अंदर इसको कन्वर्ट करना है, कुछ नहीं है। ओके, अब देखो, अगर मान लो मेरे पास में एक फ्रैक्शन है ये, अब मैं इसको कन्वर्ट करना चाहती हूँ किसके अंदर, या सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, वल्गर फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट करना, कैसे करेंगे?
जो भी आपके पास में डेसिमल के बाद में जो नंबर्स हैं उन नंबर्स को हमने लिख लिया, ठीक है। Then I will divide it by 9। अब यहाँ पे 9 मैंने कितनी बार लिखना है, जितनी डिजिट्स के ऊपर बार है उतनी ही बार क्या आ जाएगा आपके पास में, 9 आ जाएगा। क्लियर। इसी तरह से यहाँ पे देखिए, अगर मान लो मेरे पास में एक फ्रैक्शन है 0.234 बार, ओके, ये है। अब देखो यहाँ पे ध्यान से समझेंगे, यहाँ पे हमारे पास में जो बार है, बार कितने डिजिट्स पे है, 2 डिजिट्स के ऊपर बार है, मिक्स्ड है ये। अब यहाँ पे देखो इस तरह के फ्रैक्शन को कैसे कन्वर्ट करोगे, 2 3 4। अब यहाँ पे जो 2 है, इस 2 के ऊपर तो बार नहीं है, 2 के ऊपर बार नहीं है, तो इसको क्या करेंगे हम, माइनस कर देंगे। Okay, minus two divided by, divided by, अभी मैंने बताया कितने 9 हमने पुट करने हैं, जितने डिजिट्स के ऊपर बार है। यहाँ पे हमारे पास 3 और 4 दोनों के ऊपर बार है, दैट मीन्स कि क्या आ जाएगा 9 9, बट इसके ऊपर तो बार नहीं है 2 पे, तो उसके लिए क्या पुट करोगे आप, 0। ओके, तो वैल्यू क्या आ गई हमारे पास में, yes this will be 3 2 divided by 9 9 9। Okay, अगर, अगर फर्दर हम इसको सॉल्व करते हैं तो आगे आपके पास में सॉल्यूशन हो जाएगा। ये हो गया आपके पास में yes 1 1 6, this will be divided by 4 9 5। हाँ जी बताइए, कोई डाउट इसके अंदर किसी को? क्या किया मैंने, अगर आपके पास में प्योर रिकरिंग फ्रैक्शन है, इन दैट केस डेसिमल के बाद में जितनी भी डिजिट्स होंगी सभी के ऊपर बार होगी, सभी के ऊपर बार है, दैट मीन्स व्हाट कि जो भी आपके पास में डिजिट्स गिवन है वो डिवाइडेड बाय क्या करेंगे, जितनी डिजिट्स के ऊपर बार है उतने 9 से हम डिवाइड कर देंगे। ओके, अब दूसरा पॉइंट है आपके पास में मिक्स्ड डेसिमल रिकरिंग फ्रैक्शन। उस केस के अंदर क्या करना है आपको कि जो भी आपके पास में पॉइंट डेसिमल के बाद नंबर है वो नंबर माइनस जिन डिजिट्स के ऊपर बार नहीं है उसको माइनस करना है, ठीक है। उसके बाद में क्या करोगे, डिवाइडेड बाय जितने डिजिट्स के ऊपर बेटा बार है उस, उतने 9 और बाकी के लिए 0। क्लियर? हाँ जी, कोई डाउट इसके अंदर? एक और पॉइंट ध्यान देने वाला है, अगर मान लो मेरे पास में इस तरह से कुछ आ जाए 1.3 बार, अब क्या करेंगे? अब इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जब पॉइंट से पहले जो भी मेरे पास डिजिट है दैट मीन्स कि वो तो कंप्लीट है, ठीक है। उस केस के अंदर क्या करेंगे हम, हाँ जी इस 1 को आप एज इट इज ले लोगे, 1 एज इट इज आ गया, उसके बाद 3 डिवाइडेड बाई 9 क्या आ गया आपके पास, yes 1 by 3, 1 is to 1 by 3।
ऐसे भी कर सकते हो। अगर आप मान लो मेरे पास में ये वैल्यू है गिवन, अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने माइनस का कंसेप्ट समझाया आप लोगों को, ऐसा भी कर सकते हैं। पूरा कंप्लीट नंबर क्या बन गया अपने पास, 13, ठीक है। माइनस क्या करेंगे हम, हाँ जी माइनस क्या करेंगे, जिस पे बार नहीं है 1 पे नहीं है, माइनस वन डिवाइडेड बाय क्या करेंगे, यस डेसिमल के बाद 1 डिजिट, डेसिमल के बाद 1 डिजिट, और 1 डिजिट जो है उसी के ऊपर क्या है, बार है। दैट मीन्स कि यहाँ पे क्या लेंगे हम, सिर्फ 9 लेंगे, 0 नहीं पुट करना, सिर्फ क्या लोगे आप, 9। वैल्यू क्या आ गई आपके पास, 12 by nine, that means what, yes this is four by three, one is to one by three. Clear? हाँ जी, कन्वर्जन में किसी को कोई भी इश्यू आ रहा हो, अगर कोई भी इश्यू आ रहा है in that case you can comment in the comment section. Okay, now solve some questions. क्या क्वेश्चन है देखिए, convert, convert 0.17 bar in vulgar form. हाँ जी, कन्वर्ट करना आपको, कैसे कन्वर्ट करोगे, 7 पे बार है ओनली, क्या है 0.17 बार। ओके, अभी मैंने आपको बताया क्या है डेसिमल के बाद में, डेसिमल के बाद में पहले तो हमने पूरा नंबर देखना है क्या आ रहा है अपने पास में, 17। अब हमने चेक करना है कि डेसिमल के बाद में कितनी डिजिट्स के ऊपर बार है और कितनी डिजिट्स पे बार नहीं है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो 1 है 1 के ऊपर तो बार नहीं है, दैट मीन्स क्या करेंगे, इसको हम इसमें से माइनस कर देंगे, डिवाइडेड बाय बार कितने डिजिट पे है, 1 डिजिट पे, दैट मीन्स कि आई विल पुट 9। ओके, और डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स पे बार नहीं है उतने क्या पुट करोगे, 0 पुट करोगे, तो कितना आ गया ये 0, that means this will be 16 by 90। क्या आ गया आपके पास, 16 by 90, and, uh, after cancellation this will be 8 by 45। Okay, so answer will be 8 by 45। Clear? Okay, next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, convert 2.536 bar in mixed fraction. Yes, mixed fraction के अंदर आपको कन्वर्ट करना है। क्या है नंबर, 2.536 बार। अब दो वे है आपके पास में। नंबर 1, हाँ जी, पूरे के पूरे कंप्लीट नंबर को आप लोगे और उसके अंदर से डिवाइड माइनस करोगे, ठीक है। दूसरा ये है कि जो पॉइंट से पहले जो मेरे पास में नंबर है वो तो पूरा नेचुरल नंबर मेरे पास में गिवन है, ठीक है, तो उसको तो हम एज इट इज ही ले सकते हैं, वो तो हमारा होल पूरा कंप्लीट नंबर हो गया ना। तो इस केस के अंदर इसको तो आप एज इट इज ले सकते हो, यहाँ पे चीज 0 है, 1 है, कुछ भी गिवन है, ओके। तो अब इस केस के अंदर इसको हम ले लेते हैं एज इट इज, ओके। अब पॉइंट के बाद में देखते हैं, हाँ जी, क्या है आपके पास, 536, 536, मैंने 536 एज इट इज लिखा।
यस, माइनस, माइनस क्या करेंगे इसके अंदर से, जिन जिसके ऊपर बार नहीं है, किन पे नहीं है बार, 53 पे बार नहीं है, तो माइनस क्या किया मैंने, 53 डिवाइडेड बाय, यस, बार कितने डिजिट्स पे, 1 डिजिट पे, दैट मीन्स व्हाट कि I will put 1 9, okay, and, uh, 2 digits पे बार नहीं है, that means I will put 2 zeros, okay, yes, clear. हाँ जी, कोई डाउट इसके अंदर किसी को? क्या आ गया आपके पास, 2 इज 2, यस, इसको माइनस करेंगे, this will be 3 8 and 4 divided by ninety, 900। ये आपके पास में 3 से कैंसिल आउट हो जाएगी वैल्यूज, यस यस बिल्कुल, और ये हो गया बेटा आपके पास 300। So the answer will be 2 is to 161 divided by 300। So answer will be yes 2 is to 161 divided by 300। Clear? कोई डाउट इसके अंदर किसी को, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो? बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ जी, अगर कुछ समझ आ रहा है, आपको लग रहा है कि कुछ हेल्पफुल है वीडियो, तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करेंगे। हाँ जी, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर का, देखिए क्या है क्वेश्चन हमारे पास में। If the points, if the points P and Q represent real numbers, P and Q represent real numbers 0.83 bar and 0.62 bar on the number line, then the distance between P and Q is. Yes, this is previous year question. Question clear है? देखिए क्या है, दो पॉइंट्स हैं, ठीक है। One point is representing yes P and Q. अब ये जो पॉइंट है ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ऑब्वियसली अगर ये जीरो है, अगर ये जीरो है हमारे पास में, इधर पॉजिटिव वैल्यूज आएंगी बेटा, इधर नेगेटिव वैल्यूज आएंगी, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे 0.62 bar, okay, and this number is representing what, 0.83 bar. Now the question is what कि दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस कितना है, तो डिस्टेंस कितना होगा, दोनों को अगर मैं माइनस कर देती हूँ then I will get the distance. दोनों को अगर हम माइनस कर देते हैं डिस्टेंस आ जाएगा। अब माइनस कैसे करें, यहाँ पे तो बार है, हाँ जी, यहाँ पे तो बार आ रहा है, अब क्या करें हम, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर मेरे पास में यहाँ पे जो वैल्यूज है बेटा डायरेक्ट ही आ रही है, डायरेक्ट ही वैल्यूज आप यहाँ से इसको डायरेक्टली सोल्व कर सकते हो। कैसे, देखिए हाँ जी, कैसे करेंगे सॉल्व? देखिए अब बेटा ये जो नंबर है मेरा, ठीक है, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? सबसे पहले क्या करोगे, उसको, अ, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। फ्रैक्शन में अगर मैं किसको कन्वर्ट करती हूँ तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी? यस, दिस विल बी, अगर ये मेरे पास में जो नंबर्स हैं P and Q, this is P and this is Q, okay. अब यहाँ पे देखिए P हमारे पास में क्या हो जाएगा, P अगर हम देखें तो P हमारे पास में हो गया बेटा 83 माइनस 8, इसमें से 8 को हम माइनस करेंगे, ओके, डिवाइडेड बाय 90, क्लियर, कितना हो गया 75 बाई 90। सेम वे Q को भी कन्वर्ट कर लोगे आप। अगर हम Q को देखते हैं तो Q क्या हो गया आपके पास 62 minus 6 divided by 90, okay, this will be, uh, 56 by 90, and if I will minus both these two values then 75 by 90 minus 56 by 90, I will get 19 by 90. कितना आ गया आपके पास 19 बाई 90। ध्यान रखो डायरेक्टली नहीं करना कि हाँ जी 3 में से 2 माइनस कर दो आप और ये अपने पास में 21, क्योंकि ऑप्शन में देखो दोनों आ रहे हैं, ऑप्शन में ये भी है और ये भी है। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा आपके पास? यस, आंसर आएगा आपके पास 19 बाई 90। क्या आंसर आएगा? 19 बाई 90। क्लियर? बताओ कोई भी डाउट हो इसके अंदर? हाँ जी, किसी को कोई भी डाउट आ रहा हो? क्लियर है? यस, नेक्स्ट देखिए। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? If the points P and Q represent real numbers 0.73 and 0.56, okay, on the number line, then what is the distance between P and Q? Again same type of question है, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है, कर लेंगे? हाँ जी, करिए, एक बार कोशिश करेंगे सभी अपने आप से। हाँ जी, ट्राई योरसेल्फ। क्या करना है, पहले इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, ओके। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो P क्या आ गया आपके पास 0.73 बार है, इसको हम क्या लेंगे 73 minus 7 divided by 90, so this will be 66 by 90, okay. And the second number Q is 0.56 bar, 6 के ऊपर बार है यहाँ पे, ठीक है। तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास 56 minus 5 divided by 90, that means 51 divided by 90, okay. हाँ जी, कोई डाउट इसमें? बिल्कुल क्लियर है। दोनों को अगर मैं माइनस करती हूँ तो P minus Q क्या आ गया आपके पास? Yes, this is 66 by 90 minus 51 by 90, so this ये हो जाएगा बेटा पंद्रह बटे नब्बे आएगा ना, ओके, तो ये डायरेक्ट ही है, पंद्रह छिके नब्बे, कितना आ गया वन बाई सिक्स। तो आंसर क्या आ गया यहाँ पे, one by six correct answer आ जाएगा। क्लियर, क्या आ जाएगा वन बाई सिक्स। बताओ कोई डाउट इसके अंदर, क्लियर है सभी को? ओके चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the recurring decimal fraction, yes 2020 का क्वेश्चन है ये। क्या है, the recurring decimal fraction 1.272727 is equivalent to what. अब देखो यहाँ पे रिपीट क्या हो रहा है, 27 27 27 बार बार रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है, दैट मीन्स क्या हो गया, रिकरिंग हो गया। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, इसको हम क्या लिख सकते हैं, 27 27 27, इसको क्या लिख सकते हैं, हाँ इसको आप लिख सकते हो 1.27 बार 27, दोनों के दोनों डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं, दैट मीन्स कि दोनों के ऊपर बार आएगी। तो वैल्यू क्या आ गई आपके पास में, वन इज टू ट्वेंटी सेवन बेटा पूरा आ गया, ठीक है। अब दोनों के ऊपर बार है, दैट मीन्स कि क्या आएगा 99। सो आंसर क्या आ गया one is to twenty seven by ninety nine. देखो एक बिल्कुल इजी कंसेप्ट है, इसके अंदर इसको छोड़ने का तो कोई आपके पास में कोई पर्पज नहीं बनता कि हाँ जी इसको हम छोड़ दें, ठीक है ना। तो हाँ जी क्या करना है, बिल्कुल इसको इजीली सॉल्व कर लेना सभी ने, बिल्कुल आसान सा कंसेप्ट है। जितने डिजिट्स पे बार है, जितने भी डिजिट्स के ऊपर बार है, तो उसके हमने हाँ जी डिनोमिनेटर के अंदर उतने ही नाइन नाइन आ जाएंगे, जितने डिजिट्स पे बार है उतने ही नाइन नाइन आ जाएंगे इसके अंदर। ओके क्लियर है? हाँ जी बताओ कोई डाउट इसके अंदर? बिल्कुल क्लियर है। सो स्टूडेंट्स आज की क्लास के अंदर मैंने रिकरिंग फ्रैक्शन आप लोगों के साथ में डिस्कस किया है। छोटे छोटे से कुछ कंसेप्ट्स हैं, वो क्या करते हैं कि हम उसको छोड़ देते हैं, तो हमने वो छोटे छोटे सारे के सारे कंसेप्ट कर लेने। अभी हमारे पास में काफ़ी टाइम है, काफ़ी टाइम है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम सी सेट को इग्नोर करके चलें। सी सेट अभी, अ, जो इस बार पेपर हुआ है तो काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ जिनका जीएस वाला पार्ट वो करें, जीएस का पेपर हमारा बहुत अच्छे से हो गया है, बट सी सेट हमारा क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। वो किस वजह से हो रहा है, क्योंकि हम सी सेट पे ध्यान नहीं देते। मैं ये नहीं कहती कि हाँ जी सारा दिन आप सी सेट पे लगे रहो, बट बेटा जी ऐसा है कि, अ, डेली, डेली आप थोड़ा सा टाइम तो सी सेट को दो, थोड़ा सा टाइम मीन्स कि, अ, 5-10 क्वेश्चन आपने डेली सॉल्व करने ही करने हैं सी सेट के, ये मान के चलो। अभी तो काफ़ी टाइम है, आप 5 टू 10 मीन्स ये लगा के चलो कि हाँ जी एक आपको, आ, कोई ना कोई क्विज सी सेट की सॉल्व करनी ही करनी है, डेली कोई ना कोई एक कंसेप्ट हमने सीख लेना है। Clear? So it was all for today, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you so much.